कि सब्सक्राइब को बुल मौनी सुप्रभाद यह जो बैदी करित का हमारे टापिक चल रहा है यह बहुत ही इंपार्टन टापिक है तो आज इसे क्रम में घंणमूल की समझ्या ना बने हमने बता दिया छेंकों वाला मतलब जिसमें संख्या में छेंक हैं पूर्ण संख्या अगर घंणमूल कैसे निकलते हैं ऐखनमूल प्रत्यूक्ता हैं प्रत्य॥ मेथ मेत को काम करने का घोट कम समय में में पूरा काम करके देना पड़ता है तो इसलिए घनमूल रगमूल और इस तरह बहुत अच्छी तरह से आते हो तो आप अच्छी तरह स्को हल करने तो फटा-फट किसी संख्या का घनमूल बता देना करिंग इस वंदर पहोट इच्छी वीदी है इस वीदी से हम इसको घनमूल बता सकते हैं जैसे आपको बताते हैं जैसे मालिया निकलि क्याम इन इतना तो आप हमें सही आद आप जानकारिया पहले से आप जैसे दीवी शंक्या का मल्य पहला मैं घनमूल बताना चैनक्या हमारी किनी है 77308-776 फिक अब घनमूल कितने जोरे बनते यह निकला बना लिया आप इस संक्या का घनमूल निकाना की सबसे पहला जोड़ा देखिए सबसे के लिए किटना से और भृंटिल कंटनासी होता तो 16 16O पनेंग हम ना सीधिर नंदे और सब्सक्राइब में और सी कितना हो गया हो गया हो गया है अब हमको इस पहले इस्थान को भरना तो यह बड़ा आसान है यह दे रखा इसमें 77 तो आपको देखना यह होगा यह देखना यह किसके घंड के बीच मा रहा है इसके घंड से बड़ा तो देखिए चार गण चौश्ट होता है ठीक है और चौश्ट के घंड कितना है एक सो पच्छी सत्र से जाड़ा हो जाएंगे तो हमने भाइचा लिया इस अधर है हमारे वह चौश्ट से बढ़ें किसे बने चोश्ट से लेकिन इक सोपच्छी से गया है छोटे 64 का कितना होता है चौश्ट होता है चहां हो गएखन करेंगे तो मांनश का उसका कितना आजाएगा चाउचा आईब बटाना आख वूतीन हैं कि अगला अग्रा इहां सुता लेजे कितना आया तीन हैं कि आर्गा तीन से गुणा और चार का इसका रखन देते हैं तो चार चक 16 होगा शोल किया 48 हो जाएंगे हो जाएंगे 48 अब 48 का देखिए 133 में कितना भाग चला जाएगा 48 का 13 कितना जाएगा दो भाग क्यों आठ दूनी 16 अब और चार दूनी आठ नौँ तो तीन लगाते हैं तो तीन लगाने में क्या हो जाएगा कि जादा हो जाएगा पिस्टी इबन गया हमारा इतना गटा दीजिए इसको तो गिन्ना भाग तेरा में से अच्छाए अच्छा घैघ्टा सकते हैं यह तो आपका यह हो गया साथ ऐसे मालिया हम अगले स्थांग का गनमूल निकालें अगला हमारे सवाल है मालिया दूसरा 302 11711 ठीक गनमूल बताना बड़ा आसान है तो तो तीन तीन के जोड़े बना लिए हमने देखिए यहां भी तीन अंक होंगे घनमूल में एक लिख दिया हमने इधर आएज आप 302 किसके गन से बढ़ा है देखिए 302 संग क्या है इस सोलहा 216 से बड़ी है लेकिन 343 चोटी है अब 216 किसका गन होता है छे का इसका मतलब 6 हमको टाप्त हो गया स्थान टाप्त हो गया हमको छे मिल गया एक मिल गया यह बीच वाला स्थानों को निकालना है तो इसके निकालने लिए बस थोड़ा सा ध्यान देना पड़ता है छे का घन करेंगे अब एक्साइब गया उल्च अब यहां पर इक्साइब रहा चला जाएगा तो इसको गटाए लिए पांच बचे यहां पांच चला जाएगा पांच मेंसे बाज गया जीरो जीरो आ जाएगा और यहां पर एक तो यह घंदमुल आपता आ गया है इसका नहीं है बस इस पहचान करने मुझे तीसरा कुश्चन देखी इसी में माली हम दूसरा निकालें तो इसे फटा पटा घंदमुल बता देंगे फटा देल नहीं लेगी हां इस ट्रिक से पता सकते हैं अब आसानी आसान तरी तीसरा है आपका कुश्चन दोसो अठावन पुचार सो चोहतर आत्सो त्रेवन पून बताना है संख्या का देखे कीन का अधन कितना होता है ठिक, तीन का धनकरिए सकता है सब्सक्ना अपको बन ना हम को कि ऑ तीन फीर दोचीट अच्छे तीन है पीज़न के लिए भी वाद आथी दोसोट्थावन के बढ़ा है तो 258 था यहां मिल गया साथ यहां के बीच वाला अंख करना है तो छे का घंग कर देंगे पिकना अगर 216 आज आएगा बठा दीजिए इस दो यहां कितने बची चाट यहां से अगला इस्था ले लिए कितना बचा दो यह वाला अंग लेते हैं ठीक है अब यहां तीन सीगुना देते हैं और शंध्या का वर्ग कर देते हैं तो 6-uf शंध्या करेंगे तो 178 होते हैं अभी हम लोगे लिखा था इतने होते हैं 108 अगर हम चार देंगे तो आठ चौक 32 हो जाएगा ज्यादा हो जाएगा तो तीन वार देंगे तो तीन वार दिया तो इस तरह से आप फटा-फट किसी संख्या को देखते ही गन्मूल बता सकते हैं सबसे आसान भी दिये मत दूर तीन से लगते हैं ज्यादा घन्मूल लिकालने मिलेंगे अगर आपको यह नों को भी संख्या दे रखिए पुर्ण संख्या आसानी से भनूल जाएगे तो ठीक इसी तरह से आप बने रही है हमारे साथ और चैनल को सब्सक्राइब लीजी और त कि मत आपको आसानी से प्राप्त होता रहेगा आप चैनल को देखते रही है सब्सक्राइब कर लीजी वीडियो को लाइक और सेट रही हैंक्यू धन्यवाद